नमस्कार, astroayaana परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम कुछ ग्रहों की बात करेंगे। ग्रह हर घर में अच्छे या बुरे होते हैं, ठीक है? और ग्रहों को सबसे ज़्यादा अच्छा या बुरा आपके कर्म करते हैं, ठीक है? अगर आप अच्छे कर्म कर रहे हैं, उसी प्रकार से आपके जो प्लैनेट्स हैं, जो आपके ग्रह हैं, वो भी काम करेंगे, ठीक है? समझने की कोशिश कीजिए कि आपके ग्रहों की स्थिति आपसे उल्टे काम ज़रूर करवाएगी, परंतु अगर आप सही मार्ग पे चलते हैं, अगर आप सही काम करते हैं, तो आपका ये समय बीत जाएगा और आपको ग्रहों के अच्छे प्रभाव भी मिलने शुरू हो जाएंगे। तो समय के अनुसार प्लीज़ अपने कर्मों को ना बिगाड़िए, क्योंकि इससे आपके ग्रह कभी नहीं अच्छे होंगे, उल्टा इससे आपको तकलीफ़ ही होगी। कुछ बेसिक चीज़ें आपको बताती हूँ। अगर आपके कपड़ों में छेद नहीं है तो समझ लीजिए कि आपका शुक्र अच्छा है। अब कई बार आपने देखा होगा कि लोग पुराने कपड़े डिस्कार्ड नहीं करते हैं, महंगे हैं, ये है, वो है, बहुत रीजंस होते हैं, पर अल्टीमेटली इसके साथ हो क्या रहा है? आपका शुक्र ग्रह खराब हो रहा है। अगर आपका घर सुंदर बनता है तो आपका मंगल बहुत अच्छा है, लेकिन अगर घर का काम बीच में रुक गया तो, या उस घर में रोज कलेश होता है तो कौन सा ग्रह खराब है? ध्यान दीजिएगा। अगर आपकी संगत को लोग पसंद करते हैं तो आपका बुध बहुत अच्छा है, परंतु अगर आपकी संगत में सिर्फ लड़ाई हो रही है, सिर्फ कटाक्ष बातें हो रही हैं, तो ये आपके पूरे परिवार को एक दोष लगाता है। कौन सा, आगे ज़रूर बताऊंगी। अगर आपके पर्स में हमेशा पैसे होते हैं तो आपका गुरु बहुत अच्छा है, लेकिन आज यूपीआई का ज़माना है, तो क्या पर्स में पैसे होने चाहिए? क्या लगता है आपको? ज़रूर होने चाहिए। अगर आपको रोज़ स्वादिष्ट खाना मिलता है, इसका अर्थ ये है कि आपका चंद्रमा अच्छा है। लेकिन हर खाने में मीन मेक निकाल कर खाना, संतुष्ट होकर नहीं खाना, इससे आपका चंद्रमा खराब भी होता है।
ज़बान का चस्का ये भी एक बुरे ग्रह की निशानी है। अगर आपके सरकारी काम जल्दी बन जाते हैं तो आपका सूर्य अच्छा है, आपका सूर्य प्रबल है। परंतु आप हमेशा झूठ बोलेंगे, हमेशा सही व्यक्ति पे लांछन लगाएँगे तो ये सूर्य आपका इतना खराब हो जाएगा जिसे शायद कोई उपाय कभी ठीक ना कर पाए। अगर आपको अच्छी घड़ी पहनना पसंद है तो आपका राहु बहुत अच्छा है। परंतु ज़रा घर में ध्यान दीजिए, कितनी घड़ियाँ बंद पड़ी है। ये मंदिर राहु की निशानी है। अगर आपकी कहीं वाणी में सत्य है तो आपका केतु बहुत अच्छा है। और जीवन में इस बात को कभी मत भूलिए कि केतु मोक्ष का कारक है। केतु आपको मोक्ष दिलाता है। तो ये बस ग्रह से कुछ जुड़ी बातें, कुछ चीज़ें। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा और comment सेक्शन में बताना मत भूलिए। Thank you so much.